हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सबके लिए बहुत ही महत्वपून टॉपिक लिए आई हूँ क्यासी भी डायविटीज हो ब्लड प्रेशर हो यह बहुदा जड़ से खत्म करतेगा जीवन में लाए बाहर सदा बाहर आये जानते हैं इसके बारे में दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही महत्वपून है और यह डायविटीज के पेशेंट और ब्लड प्रेशर और कैंसर के पेशेंटों के लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो है आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं जो देखने में हमारे चारों तरफ कहीं न कहीं आपको मिली जाता है लेकिन इसके गुण ना मालूम होने के कारण इसे खर पतवार की स्रेमी में रखकर ह इसे उखाड कर देते हैं लेकिन ये साधारन से दिखने वाला पौधा कैंसर डाइवेटीज और हाई ब्लड प्रेशर के लिए अतंत वाइदेमंध है आए जानते हैं इस पौधे के बारे में इस पौधे का नाम है सदाबहार इसे सदाबहार इसलिए कहा जायता है क्योंकि में सदाबहार सदासुःगिन सदाफ दा शुहानी उडिया में एंस्ट काटी कनण मी सदाबूष्भिया कानि गालू गुजराती में बारह मासी तमिल में सुधकदू दमल्लिकई तेलगी में बिल्ला गन्ने रू मंगाली में गुलफेरिंगी नोयंतारा और त्रें राशन नेपाली में इसे सदा बहार कहते हैं, मराथी में सदा फूल, मल्यालम में उषा मल्लारी, अंग्रेजी में मेड़ा 위ंगल, ऑल्ड मेड्ड इंडियन पैर विंगल, विनका, रोज पैरिवiffs कहते हैं इस साधारन से दिखने वाले पोधिको इसके गुणों के कारण करेंगे सदबाहर की पूरे पोधे में लगभग 150 प्रकार की एलकोलॉइट पाए जाते हैं जिनका हाइपोग्लामिक इफेक्ट होता है यह इफेक्ट रक्त में शुगर के लेवल को कम करने के लिए बेहद लागकारी है यह एलकोलेट्स प्रक्रियांस की बीटा सेल्स को शक् संतुलित करके रखता है इसलिए यह दोनों प्रकार के शुगर के रोग्यों के लिए अतियंत पाइदे मन है डायविटीज में इस पौधे के फूल पत्ते तहनी आदी का रस भी पी सकते हैं या इसके चटनी बनाकर खाएं या रात को पांच पत्ते एक गिलास पानी में भ 10 दिन बाद अपनी सुगर जांच करवाएं आपको निश्चित ही फाइदा होगा अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर को नियंद्रित करना है तो इसके लिए भी यह बहुत ही फाइदेमंद है इसके लिए इसकी जड़ को साफ करके सुबर चबा चबा करके खा लीजिए या आपको मिला कर लेने से इसका रिजल्ट और भी अच्छा होगा सरपगंधा आप किसी पंसारी से ले सकते हैं अगर सरपगंधा ना मिले तो भी आप अकेले सदा बाहर की जड़का भी उपयोग कर सकते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपकी डाइविटीज घत्म हो जाएगी उमेद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूशना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी क सब्सक्राइब करना भूलें हम फिर मिलेंगे आपकी प्रावलम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आउंगी रोजाना नए नए घरेलूप चारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हेल्दी रहें खुश रहें थैंक्य कर दो